Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का welcome है आपके अपने Sunita Sharma vlog पर। तो आज है शिवरात्रि, आप सभी को शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भोलेनाथ आप सबकी मनोकामना पूरी करें और हमारी भी करें <laughs> भोलेनाथ। जो कि मैं गंगा जी नहीं गई हूँ आज, और बड़ा वाला गया था वो गंगा जी भी गया था और जल चढ़ा कर भी आया, मम्मी भी गई थी, तो ये सब गए थे। बाकी मैं नहीं गई क्योंकि प्रिया के एग्ज़ाम चल रहे हैं, तो उसमें सुबह सुबह ना ऐसे लगना होता है काम वगैरह करने में, फिर घर में बिजी हो जाते हैं, तो फिर मैं नहीं गई। मैंने घर पर ही पूजा की। पूजा पर आज सुबह से ब्लॉग शुरू भी नहीं किया था मैंने, अब कर रही हूँ। 4 बज रहे हैं शाम के, मैंने सोचा अब ब्लॉग शुरू कर देती हूँ। और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जो मेरे लिए सब ने बोला जल्दी ठीक हो जाओ दीदी, जल्दी ठीक हो जाओगी। तो मैं पहले से बिल्कुल ठीक हूँ, बिल्कुल तो नहीं कह सकती, लेकिन हाँ मतलब बहुत अच्छे से फिर भी चल पा रही हूँ, इतना नहीं है जैसे कि जो नीचे ना पूरा गांठ सी निकल आई थी वो भी ठीक हो गई है। जो दीदी ने कल सुबह भी किया था जैसे मैंने दिखाया था वीडियो में, फिर रात को भी करने आई थी वो, उन्होंने लेप वगैरह करके उसको बहुत अच्छे से बांध दिया था, तो बहुत आराम है उससे। आज नहीं आई वो, आज शायद बिजी होंगी सुबह से, तो मैंने बोला भी नहीं फिर उनसे। मैंने कहा चलो रात में देखती हूँ, रात में बंधवा लूँगी तो और ज़्यादा आराम हो जाएगा। और आजकल इतनी ज़्यादा भीड़ चल रही है ना कावड़ वालों की, बहुत ज़्यादा भीड़ चल रही है, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम प्रिया को भी आई जाने में, क्योंकि वो बस से जाती है और बस नहीं मिल रही थी, फिर बाइक से लेकर गया उसको छोड़ने के लिए, लेकिन बीच रास्ते में इतनी तेज़ बारिश आई ना, बहुत तेज़ बारिश आई, फिर बीच में से जो, लेकिन उस समय जो है बस आ गई थी, बस मिल गई तो उसमें बिठाकर वो वापस आ गया। तो ऐसे हो रहा है, अब आने का भी टाइम हो रहा है उसका। और देखो पसीने आना शुरू हो जाते हैं। अभी आई हूँ मैं किचन में से, दही जमाई थी रात को, मक्खन वाली जो दही होती है मलाई निकाल के रख देती हूँ, उसको जमा दिया था। अब चला कर आई हूँ उसे किचन में से, और अभी चाय नहीं बनाई है, चाय बनाऊंगी अब जाके, क्योंकि व्रत है मेरा, तो चाय बनाऊंगी। और हाँ, वो एक सिस्टर का कमेंट आया था दही के लिए, तो वो बोल रहे थे दही ऐसे मौसम में दही, तो देखिए मेरे यहाँ वैसे भी हमेशा खाते हैं, अगर कोई परेशानी होती है ना, जैसे बुखार है या कुछ है तो नहीं खाते, नहीं बाकी मतलब और वैसे भी गर्मियाँ चल रही हैं और आप लगातार अगर खाते रहते हो ना कोई चीज़ तो वो आपको नुकसान नहीं करेगी कभी भी। आप सोचोगे ना ये चीज़ नुकसान कर रही है तो वो और ज़्यादा नुकसान करेगी। इसलिए ना आप मतलब जितनी आदत डालनी चाहिए थोड़ी थोड़ी अपना खाते रहना चाहिए। कोई भी चीज़ होती है उसे बिल्कुल छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि जैसे ही हम छोड़ देते हैं ना तो हमारे शरीर को भी वैसी ही हैबिट हो जाती है कि फिर हमारा शरीर जो है उस चीज़ को लेता नहीं है। तो इस वजह से मेरे यहाँ तो हमेशा दही रायता ये सब चीज़ें खाते हैं बच्चे, क्योंकि सूखी सब्जी होती है उसके साथ बिल्कुल भी बिना दही रायते के नहीं खा सकते, तो ऐसा होता है। और
ये देखिए हमारे यहाँ की जो गंगा जी हैं कितनी ज़्यादा आ रही हैं, इतना जल आ रहा है ना ऊपर से कि सारी जो सीढ़ियाँ थी ना वो भी ढकी हुई हैं। एक दो सीढ़ी बाकी रह गई हैं, लेकिन यहाँ पे कितनी सारी सीढ़ी थी सब ढक चुकी हैं जल से। देख सकते हैं आप, बहुत तेज़ गंगा जी आ रही हैं। और आजकल जो है देखने में जो है बहुत अच्छी लगती हैं गंगा जी अगर देखी जाए तो, लेकिन नहाने का जो है ठीक नहीं है इस समय। और बच्चों का तो खासकर साथ में जैसे बच्चे आते हैं तो उनका बिल्कुल भी ध्यान नहीं जाता है इस चीज़ पे। और बहुत तेज़ी से जल आता है और कम भीड़ भी कम है, इसी वजह से नहाने वालों की बहुत कम भीड़ है, जैसे हमेशा रहती है उस तरीके से नहीं है।
और अभी मैं बना रही हूँ यहाँ पर मावा। तो देखिए दूध मैंने पहले भगोने में रख दिया था, थोड़ा गाढ़ा जब हो गया है ना तो मैंने पलट लिया है ये कढ़ाई में, क्योंकि अब मैं खड़े होकर बनाऊंगी। पहले तो मैंने ऐसे ही बनाने रख दिया था और अब जो है खड़े होकर बनाना पड़ेगा। और ये मावा बन क्यों रहा है आप लोगों को दिखाती हूँ, क्योंकि आपने पहले क्लिप देख ली होगी, मैंने पहले बनाई थी, क्योंकि एक बार जो है थोड़ा सा मैं बना चुकी हूँ और उसके बाद ये रख दिया है मैंने। और क्यों बना रही हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ जो है घेवर आया है ये बिना मावे वाला, तो ये लेकर आए हैं बच्चे और इनको मावे वाला पसंद है। तो मैं फिर घर पे क्या करूँगी, मैं घर पे मावा बना के इसके ऊपर जो है लगा दूँगी बहुत अच्छे से। और बच्चों ने स्पेशली बोला है कि मोटा मोटा लगाना है इस पर मावा। <laughs> होता है ना घर में, वहाँ तो जैसा मिल जाएगा वैसा मिल जाएगा, लेकिन घर पे क्या है थोड़ा ज़्यादा लगा के। और तो इसको मैं थोड़ी देर में अभी बना लेती हूँ, तब दिखाऊंगी आपको इसके ऊपर कैसे लेयर लगानी है। और ये घर पे भी बन जाता है, वैसे मैंने नहीं बनाया है, ये अभी मार्केट से आया हुआ है। और इस पर मैं मावा लगा दूंगी, बस बिल्कुल सिंपल है, देख सकते हैं आप, बिना मावे का है। और यहाँ से एक पीस ऐसा बना चुकी हूँ मैं, तो वो उन्होंने खा भी लिया है। <laughs> अब दूसरे के लिए, क्योंकि पहले क्या किया मैंने, थोड़ा सा लेके दूध और थोड़ा ही कर दिया मैंने कढ़ाई में। अब मैंने कहा इसको कर दूंगी तो इसको ये है बाद में खा लेंगे अपना।
अभी ये मावा जो है गाढ़ा हो चुका है और मैंने जितना ज़रूरत है ना उतना निकाल लिया है, बाकी ये मैंने थोड़ा सा जो है अलग से निकाल लिया है। और इसमें डाल दी है मैंने चीनी, क्योंकि ये थोड़ा मीठा हो जाएगा ना तो इससे अच्छा लगेगा। और बाकी जो कुछ और बना लूँगी इसका मैं कुछ और बना लूँगी। इधर बन रही है मेरी चाय और अभी ये चीनी गल जाएगी तो इसको मावे को घेवर के ऊपर जो है लगा दूंगी मैं। और कम रहेगा तो और ले लूँगी उसमें से, लेकिन मुझे ना ठीक लग रहा है ये, क्योंकि ज़्यादा है, थोड़ा सा दूध एक्स्ट्रा था तो बाकी कुछ और किसी चीज़ में यूज हो जाएगा। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और ये जितना भी मावा है ना इसके ऊपर अच्छे से लगा लूँगी मैं, थोड़ा थोड़ा करके। और गरम गरम फैलाएंगे ना तो इसमें अंदर भी चला जाएगा ये, क्योंकि ठंडा होने के बाद तो ये गाढ़ा भी हो जाता है। और अभी लगाएंगे तो इसमें अच्छे से अंदर भी चला जाएगा। और ये देखिए हमारा मावा जो है अच्छे से लग चुका है और घेवर जो है तैयार हो चुका है। इतना मार्केट में नहीं लगाते हैं, घर पे आप मतलब खुद से लगाना है तो कितना भी लगा लीजिए। तो देखिए मैंने खूब अच्छे से लगा दिया है और उसी में हो गया है। और इस वाले पीस पर भी लगा दिया है, तो आप सब भी खा लीजिए। अभी मैं फिर से आ चुकी हूँ किचन में, जो कि मैंने आलू बॉईल करने रख दिए थे और ये छील भी लिए हैं। बाकी आलू टमाटर की जो है सब्जी बना दी है, बाकी सबके लिए अपने लिए ये व्रत के आलू बनाऊंगी। और यहाँ पे डाल दिया मैंने इसमें देसी घी और बाकी ले लिया है ये व्रत वाला नमक है, काली मिर्च पाउडर है, और ये सब लेके हरी मिर्च काट के रखी हुई है। और अभी बना लेती हूँ मैं व्रत वाले आलू। अभी खाना नहीं बनाया है, पहले इसको बना के रख दूँगी साइड में और उसके बाद अभी खाना बनाऊँगी, क्योंकि आटा भी लगा के रखा है मैंने। और पहले डाल दूँगी इसमें हरी मिर्च और उसके बाद ये आलू डाल दूँगी इसमें। और ये आलू भी डाल दिए मैंने इसमें। और अब इसमें डालूँगी व्रत वाला नमक और काली मिर्च का पाउडर डालूँगी और इसको अच्छे से भून लूँगी। जब तक ये रेड रेड नहीं हो जाता ना तब तक बहुत अच्छे से भूनूंगी इसे। और अभी देखिए ये बहुत अच्छे से जो है पक चुके हैं, जो कि ये नीचे जो लग जाते हैं ना ये बहुत अच्छे लगते हैं। और उसके बाद में डाल दूँगी ये नींबू का रस, जो कि आधा नींबू मैंने निकाल के रखा हुआ था। और इससे हमारे आलूओं का ना और भी ज़्यादा टेस्ट हो जाएगा।
और बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। और अभी मेरे ये आलू वगैरह बन चुके हैं और भोग लगाऊंगी। अब भोग लगा के रख दूंगी, उसके बाद में, क्योंकि भोग के लिए ना लेट हो जाता, फिर मैं खाना बनाऊंगी खाऊंगी तो उसके बाद में। लेकिन अब मैं बना लेती हूँ खाना, भोग लगाने के बाद मैं खाना बना के। और चलिए तो इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूँगी। I hope मेरा छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और जो न्यू चैनल पे आ रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा, लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.